ऑलराइट सो गाइज, आज हमारी बातचीत होने वाली है इस नए नवेली मोटरसाइकिल के बारे में। So this is the all new Bajaj Pulsar N one fifty B S six phase two. So बात करेंगे इसके प्राइस के बारे में, इसके फीचर्स के बारे में, इसके माइलेज के बारे में एंड एंड में मैं अपना जो ओपिनियन है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सो, चलिए शुरू करते हैं, एक एक करके हम लोग बारीकी में समझने की कोशिश करेंगे। शुरू करते हैं फ्रंट से। सो, ये रहा फ्रंट लुक। फ्रंट लुक आपको कुछ ऐसा देखने को मिलता है। फ्रंट लुक आपको सिमिलर देखने को मिलेगा other N one sixty and N two fifty की तरह ही। आपको फ्रंट में एक ह्यूज प्रोजेक्टर एलईडी हेडलैम्प देखने को मिलती है with two pilot lamp. So इस हेडलैम्प की अगर बात करें, this is very very powerful. जो N sixty N one sixty owner है उन लोगों को पता है, या फिर आप अगर रास्ते में स्पॉट किया है कभी भी एन वन सिक्सटी को तो आपको पता होगा कि इस लाइट का क्या पावर है। सो, ये पायलट लैम्प एक बार जला के भी देख लेते हैं। अभी मैं बाइक का जो इग्निशन है वो उसको ऑन कर दिया है, लेकिन इग्निशन ऑन करने के साथ साथ ये पायलट लैंप आपको ऑन देखने को नहीं मिलेगा। इसके लिए आपको करना पड़ेगा बाइक को स्टार्ट। सो कुछ ऐसा लुक आपको देखने को मिलेगा। इनफ पावरफुल है। और यहाँ आप इसको और जस्ट हेडलैम्प के ऊपर ही आपको देखने को मिलेगा नंबर प्लेट रखने की जगह और उसके ऊपर ये टोटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की कंसोल। बात करें टर्न इंडिकेटर की तो टर्न इंडिकेटर आपको हैलोजिन में ही देखने को मिलेगा, लेकिन ये फ्लेक्सिबल है, सो ये बहुत जल्दी नहीं टूटेगा। इसको भी एक बार चला के देख लेते हैं। कुछ ऐसा ये जलने में देख लगता है। और उसके जस्ट नीचे यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा मडगार्ड। मडगार्ड जो है वो एकदम बेसिक नहीं है, मडगार्ड टू पार्ट में है। ऊपर वाला ये एक अलग पार्ट और नीचे वाला ये एक अलग पार्ट। ऊपर ये एक वाइट पार्ट में और ये जो नॉर्मल है उसी तरह ही है। यहाँ पर एबीएस की बैजिंग दिया गया है। सो यहाँ पर आपको सिंगल चैनल एबीएस देखने को मिलेगा। टेलीस्कोपिक सस्पेंशन दिया, दिया गया है। और बात करें टायर साइज़ की तो फिर यहाँ पर आपको ninety by ninety R seventeen inches का टायर साइज़ देखने को मिलेगा। टायर थोड़ा सा गंदा है क्योंकि मैं कुछ इस टाइप के रोड से इस बाइक को लेकर आया हूँ और ऑफ रोड में जो इसकी कैपेबिलिटी, ऑफ रोड में जो परफॉर्मेंस है वो भी काफ़ी बढ़िया है। ख़राब रास्तों पर, स्ट्रीट पर, सिटी में आपको कहीं पर भी चलाने में कोई भी दिक्कत इस बाइक से नहीं होगी। और यहाँ पर आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिलेगा। डिस्क ब्रेक की जो साइज़ है वो है टू सिक्सटी एम एम की, सिंगल डिस्क के साथ आती है। रियर में आपको डिस्क ब्रेक देखने को नहीं मिलेगा। रिफ्लेक्टर दिया गया है सस्पेंशन में। और यहाँ पर आपको देखने को मिलता है इंजन काउल। ये भी थोड़ा सा गंदा है क्योंकि मैंने आपको बता ही दिया, थोड़ा गंदे रास्ते से मैं आया हूँ अभी। सो टायर ये जो काउ इंजन काउल आपको देखने को मिलेगा, मिलती है। इस ये उतना ज़्यादा इसकी क्वालिटी बेहतर नहीं है, थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ है क्वालिटी वाइज यहाँ पर। बट यहाँ पर भी थोड़ा सा स्टिकर स्टिकरिंग की गई है। तीन कलर टोन यहाँ पर आप देख सकते हैं दिया गया है।
और इंजन काउल के जस्ट ऊपर ही आपको देखने को मिलता है हॉर्न, सिंगल हॉर्न दिया गया है। चलिए हॉर्न का आवाज़ भी एक बार सुन लेते हैं। और ये रहा बाइक का मेन चीज़, यहाँ पर आपको देखने को मिलता है 149.68 cc की एयर कूल्ड फ्यूल इंजेक्टेड इस इंजन, जिसमें आपको 14.5 PS की पावर और 13.5 nm की टॉर्क मिलता है। सेम इंजन है जो P150 में आपको मिलता है, सेम इंजन यहाँ पर भी दिया गया है। और ये रहा इसका rear brake pedal. Rear brake pedal मुझे उतना ज़्यादा पसंद नहीं है, इसके लिए मैं थोड़ा सा नाराज़ हूँ बजाज से, because यहाँ पर वो जो स्पोर्टी टाइप की ब्रेक पैडल है उसको भी उसको दिया जा सकता है, लेकिन ये जो सिंपल ब्रेक पैडल है वो दिया गया है, इसके लिए मैं थोड़ा सा नाराज़ हूँ। Bike is look so sporty naked bike है, सो उसके हिसाब से इसको चेंज करना चाहिए। ये, ये पिलियन फुट रेस्ट आप इस तरह से फोल्ड कर सकते हो ताकि आप किक स्टार्ट को यूज़ कर सको। उसके जस्ट पीछे आपको देखने को मिलता है short exhaust tail pipe. Exhaust sound भी मैं आपको अभी सुनाता हूँ। और यहाँ पर आपको देखने को मिलता है pillion foot rest. Foot rest भी आप कुछ इस तरह से फोल्ड कर सकते हो। बात करें टायर साइज़ की, सो टायर साइज़ आपको देखने को मिलता है 120 बाई एट्टी are seventeen inches का। रियर टायर हागर दिया गया है। सो इसका जो रियर लुक है वो एक बार आप अच्छे से देख लीजिए, ये बाइक रियर से देखने में कैसा लगता है। रियर लुक आपको कुछ इस टाइप की देखने को मिलता है। रियर में आपको क्रिस्टल एलईडी टेल लाइट देखने को मिलेगा। चलिए टेल लाइट एक बार जला के भी देख लेते हैं। और साइड में आपको देखने को मिलेगा इंडिकेटर। यहाँ पर आपको नंबर प्लेट रखने की जगह दी गई, उसके ऊपर रिफ्लेक्टर, और यहाँ पर एक छोटी सी लाइट दी गई ताकि आप नंबर प्लेट को अच्छे से रीड कर पाओ। रियर नीचे टायर हागर दिया दी गई है ताकि जो कीचड़ है वो उसके आपके ऊपर ना पड़े। सारी गार्ड दी गई है साइड में, और सारी गार्ड के साथ साथ यहाँ पर आपको लेडीज़ फुट रेस्ट भी दी दिए गए है। उसके ऊपर यहाँ पर आपको N150 की बैजिंग देखने को मिलेगा। यहाँ पर भी आपको तीन कलर टोन दिया दी गई है। और बात करें सीट की, सो सिंगल सीट के साथ आती है ये बाइक। सीट उतना ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है, थोड़ा सा हार्ड की तरफ है और 790 mm की Seat height के साथ आती है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा पिलियन फुट रेस्ट, और ये रहा इसका gear pedal. Side stand cut off sensor भी आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा। 5 स्पीड गियर बॉक्स के साथ आती है। मेन स्टैंड भी मेन स्टैंड भी दिया गया है। और इस बाइक में आपको 165 mm की Ground Clearance दी गई है। सो Ground Clearance को लेकर आपको कोई भी प्रॉब्लम होना नहीं चाहिए। यहाँ पर आपको पल्सर की बैजिंग दी गई है। पल्सर की बैजिंग जो है उसको अब ब्लैक कर दिया गया है, पहले क्रोम में आता था, सो इसको डी डी क्रोम कर दिया गया है। और बात करें कलर की, सो तीन कलर ऑप्शन इसमें आपको देखने को मिलेगा, वाइट, रेड एंड ब्लैक। और टैंक साइज़ की अगर बात करें सो इसमें आपको 14 लीटर की टैंक साइज़ मिलती है, जो कि सेगमेंट के हिसाब से काफ़ी ऊपर है, क्योंकि 160 सीसी के अंदर भी अपाची और एस पी 160 में आपको 12 लीटर की टैंक देखने को मिलती है।
टैंक में आपको ई ट्वेंटी की बैजिंग भी देखने को मिलेगा। सो फ्लैक्चुअल फ्यूल से भी आप इस बाइक को चला सकते हो। सो आप देख लेते हैं इसकी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को। कुछ ऐसा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको देखने को मिलती है इस बाइक में। काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी है, एंथुजियास्ट लोगों को ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा। फुल डिजिटल नहीं है और ये फ्रेमलेस है, फ्रेमलेस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको इसमें देखने को मिलता है। और कुछ ऐसा इसमें चाबी आता है, वेब की नहीं है, नॉर्मल की है। सो चलिए करते हैं इसको ऑन। ऑन करने के साथ साथ आपको एक प्रॉपर स्वाइप इसमें देख, देखने को मिलेगा। ये सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, सो ये analogue part and this is digital part. और यहाँ पर जो normal side side stand indicator, turn indicator, battery की इंडिकेटर, एबीएस की इंडिकेटर, न्यूट्रल, ये सारे बेसिक जो इंडिकेटर है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा odometer, clock, gear position indicator और जो नॉर्मल चीज़ होती है वो सब कुछ आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। और क्लिप ऑन हैंडल बार नहीं दी गई है, जो normal regular tube handle bar होती है वही हैंडल बार इसमें दिया गया है। बट हैंडल बार ज़्यादा ऊपर की तरफ नहीं है, फुल्ली फ्लैट हैंडल बार आपको देखने को मिलेगा। और जो रियर व्यू मिरर है उसमें उसकी जो विजिबिलिटी है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। हाई आरपीएम पे या फिर हाई स्पीड में ये बिल्कुल भी शेक नहीं करता है। और यहाँ पर आपको जो स्विच गियर है उसकी बात करें उसकी क्वालिटी की, सो स्विच गियर की क्वालिटी भी आपको बेहतरीन देखने को मिलेगा। और पल्सर की जो सिग्नेचर पॉइंट है ये बैकलाइट, वो भी आपको इस बाइक के साथ देखने को मिलेगा। ये वाइट लाइट आपको यहाँ पर दी गई है। यहाँ पर आपको इंजन किल स्विच, नीचे ये सेल्फ, और इस तरह आपको देखने को मिलेगा horn, turn indicator, high beam, low beam, और यहाँ पर आपको देखने को मिलती है पास लाइट फ्लैशर। और बात करें क्लच की, so clutch is decent light, काफ़ी ज़्यादा लाइट है, ये बिल्कुल भी हार्ड नहीं है, आपको लॉन्ग राइड में कोई भी दिक्कत इस क्लच को लेकर नहीं होगी। सो गाइज आई होप आपके साथ जो भी क्वेश्चन था इस बाइक को लेकर वो सारे आंसर मैंने इस वीडियो में दे दिया है। लेकिन फिर भी अगर आपके मन में कोई भी डाउट है इस बाइक को लेकर, कोई भी क्यों है, कोई भी क्वेश्चन है, आप बिल्कुल मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर करूंगा। और बात करें इसके प्राइस की, तो फिर इसका जो प्राइस है वो आपको on road one lakh and forty two thousand से लेकर one lakh and forty three thousand के बीच में देखने को मिलेगा। सो, मेरा पर्सनल जो ओपिनियन है इस बाइक को लेकर वो है, आपको अगर एक नेकेड बाइक चाहिए तो भी आ, तो ही आपको इस बाइक के साथ जाना चाहिए। और आपको अगर two fifty, two fifty and one sixty N one sixty की जो लुक है वो भी चाहिए तो भी आप इस बाइक के साथ ज़रूर जा सकते हो। लुक्स, पावर एंड फीचर्स आपको इस बाइक में सब कुछ देखने को मिलेगा जो अदर 160 बाइक प्रोवाइड कर रहे हैं। लेकिन एक चीज़ यहाँ पर मिस है, यहाँ पर आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी फीचर्स जो है वो, वो सब कुछ फीचर्स इसमें मिस है। एक बात बताना मैंने आपको भूल गया था, यहाँ पर आपको देखने को मिलता है mobile charging point. So mobile charge, आप अगर मोबाइल चार्ज करना चाहते हो तो फिर यहाँ से आप अपना मोबाइल चार्ज कर सकते हो।
सो गाइज ये था एक quick walk round video about the all new Bajaj Pulsar N 150। So video अगर आपको पसंद आए तो फिर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।